Hello everyone, board candidates 2024, both class 10 and class 12। मेरे प्यारे दोस्तों, 2023 और 2024 के जितने भी सेशन में मेरे भाई बहन हैं class 10 12 के, उनकी काउंटडाउन शुरू हो चुकी है। आपको पता है कि गिने चुने टाइम है और जितना ज्यादा अभी हम प्रिपरेशन करेंगे उसका रिजल्ट हमें मार्च अप्रैल में देखने को मिलेगा। अभी अगर हम ढिलाई करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है, जब रिजल्ट खराब हो जाएगा तो लोगों को पॉइंट मिलेगा आप पर हंसने के लिए और बोलने के लिए। खैर वो एक बात की बात है। क्वेश्चन कहाँ से आता है, क्वेश्चन पेपर का लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि प्रिपरेशन का टाइम आ चुका है, बच्चों का पढ़ाई करने का समय आ चुका है, तो मैंने सोचा कि अब ये बताना जरूरी है ताकि वो इस चीज को फॉलो कर सके। क्वेश्चन, क्वेश्चंस आते कहाँ से हैं और पेपर का जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या होता है, तो अगर मैं बताऊंगा मेरे प्यारे दोस्तों तो ये आपके हाथ में है। सबसे बड़ी चीज, अगर क्वेश्चन पेपर हार्ड है तो हार्ड का सबसे बड़ा सोल्यूशन यही है कि जितना अच्छा आपका प्रिपरेशन रहेगा क्वेश्चन पेपर उतना ही आपको इजी लगेगा। ये एक नेचुरल चीज है, बट रियलिटी में भी ऐसा होता है। Section A B C D में बहुत सारे हार्ड क्वेश्चंस, इजी क्वेश्चंस रहते हैं। साथ साथ आप जो सेट होता है, set A, set B, set C, उसमें भी कुछ ना कुछ अलग अलग लेवल ऑफ डिफिकल्टी देखने को मिलता है। ये रियलिटी है, बट प्रिपरेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए ताकि कोई भी क्वेश्चन आपको हार्ड ना लगे। अब बात करेंगे, वहां पर हम आने वाले हैं, पर उससे पहले हम क्वेश्चन कहाँ से आता है। क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों, आप बिलीव करो, आ, मैं आप लोगों को बहुत सारा सोल्यूशन दे देता हूँ। जस्ट अ सेकेंड, एक कॉल आ चुकी है। हम्म। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले एनसीईआरटी और सबसे लास्ट में एनसीईआरटी और सबसे बीच में एनसीईआरटी। अब इसके मतलब समझो, एनसीईआरटी के बाहर कुछ नहीं आता है, बस हम समझने में गलती करते हैं, क्वेश्चन पिक करने में गलती करते हैं। हर एक चैप्टर्स में, हर एक एनसीईआरटी के बुक में इनसाइड क्वेश्चंस हैं, आपको पता है, एक्सरसाइज क्वेश्चंस है पीछे, आपको जो इंपॉर्टेंट नहीं लगते हैं वो सारे क्वेश्चन boards में आ जाते हैं, क्योंकि board exam जैसा इजी एग्जाम कोई नहीं होता है, ट्रस्ट मी। मैं बता रहा हूं कि जो 9 में 8 में आपने एग्जाम दिया था ना, उससे काफी गुना ज्यादा आपको इजी लगता है class 10 या क्लास 12, क्योंकि इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आते हैं। 12 का थोड़ा सा घुमा फिरा होता है, लेकिन class 10 में तो बिल्कुल नहीं, सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं। जैसे पैराग्राफ दिया रहेगा, पैराग्राफ क्वेश्चंस आते हैं, पैराग्राफ, क्योंकि अभी कॉम्पिटेंसी बेस्ड है तो और आसान हो गया है। पैराग्राफ लगभग 3 तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, 5 मार्क्स, मार्क्स ईच, 15 मार्क्स तो यूं ही उठा लोगे, क्योंकि आ, वहीं पे आंसर दिया है, क्वेश्चन नीचे है, उसे देखकर आपको लिखना है। हर एक में होता है, मैथ्स में नहीं होता है। आप देखो क्वेश्चंस आपके आने के सीक्वेंस, एक्सरसाइज जब भी पढ़ते हो, जैसे मान लो फोटोसिंथेसिस हो गया, या आपका मान लो आप इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का पहला समरी, जस्ट कोने में जो क्वेश्चंस दिए गए हैं वो सारे क्वेश्चंस, एक्सरसाइज के अंदर के questions, exercise question, example questions, यही सब Cbse पिक करती है। दूसरा, लास्ट पांच साल के क्वेश्चंस को दोबारा से रिपीट किया जाता है, दोबारा से रिपीट किया जाता है, क्योंकि टीचर्स हमेशा से अगर नया कुछ बनाते रहे, 90% क्वेश्चंस पुराने ही होते हैं, 10% न्यू इंक्लूड किए जाते हैं, क्योंकि syllabus में चेंजेस होता है ना, कोई एक चैप्टर रिडक्ट कर दिया जाता है, कोई नया चैप्टर ऐड होता है, तो 10% ही क्वेश्चंस ऐड होते हैं। ट्रस्ट में तीन साल हो रहे हैं ना यहाँ पर, हम लोग हमेशा से गाइड करते देखते हुए आ रहे हैं इस प्लेटफॉर्म पर। तो आई होप आप एनसीईआरटी अच्छे से फॉलो करेंगे, एक्सरसाइज क्वेश्चंस को आपको पढ़ना है, देखना है, सच में लिटरली आपको बहुत अच्छे से फॉलो करना है। अब मैं आता हूं आपके ऊपर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आ, पेपर लेवल क्या होगा। तो पेपर लेवल आपको पता चलेगा, अभी नहीं, बट uh, मैंने आपको अपने बातों से समझा दिया है कि क्या रहने वाला है, कैसा होगा। हालांकि आसान ही होता है, बट डेफिनेटली अपने तरफ से प्रिपरेशन जितनी अच्छी हो उतना अच्छा होता है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो लाइक करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। Thank you so much.